हेलो व्योर स्वागत है आपका हमारेटूब चैनल ते टीचर एक्जाम में तो कैसे हम अपलोगा यह होप कि आफसोस्त होंगे और मस्त होंगे तो दोस्तों बात करेंगे एक और पीछडी अडमिस्टी के बारे में जिसका नोटिफिकेशन है कि स्टेट गवर्मेंट इंवर् जहां के नर्च मैं ही कौ। तो आप करके को कहलें तो आप फुल टाइम और पाइ 네 अगर आपॉली एक तब भीद हो रही है तो hier आपके कुछ इंपॉमिस के को सबněस्त就 करेंगे क Means को प्सक sonra बारे में पूछिए इसको लिए कोन कर दो सब्सक्राइक्स उप लेकिन चलने से पहले आप से एक रिक्वेश्ट है चैनल पर पहली बार आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे वेल आइकान दोस्तों जरूर पेस कीजिए तो चलेंगे यहां पर आपकी जो उनिवर्शिटी उसे देखेंगे साथ यहां पर दोस्तों अगर आप इस अगनों में देखने को मिलेगी इसमें लाइंगोज सब्जेक्ट के अलावा अधर भी सब्जेक्ट ले भी आवद इंपत्र मांगे जाते हैं तो उन्में भी आप अपवदन कर पाएंगे यह इसका नोटिफिकेशन है जहां पर आपकी जो रिसर्च इंट्रेंस टेस्ट कर आए जाएगा पीजडी में अड्मिशन के लिए तो यहां पर इसके समद्रें सारे पॉइंट्स कर देए तो यहां पर पहले बात करेंगे आपके अप्लीकेशन फॉर्म बना एक कैसे अप्लाइप करना आगे आगे हम बता देंगे आप यहां पर फुल टाइम और पार जो पोस्ट्वेशन है 19 सेप्टेंबर से पहले कंप्लीट किया है तो आपको भी 5% मिल जाता है अगर आपके पास 50% मार्क्स हैं तो यहां पर इलिजिबल हैं और आप अविजिबिल्टी हो जाते हैं लेकिन यहां पर हम बात करें आपकी पार टाइम पीजडी की इलिजिबिल होने चाहिए प्लस आपके पास यहां पर एक experience भी होना चाहिए साथ यहां पर आपके पास no-objection certificate होना चाहिए जो यहां पर आप work कर रहे हैं उसके जो head है वहां से आपको एक जो certificate है no-objection certificate आपके पास होना चाहिए तो यहां पर एक आपके पास experience भी मांगा गया जो की तो आपके पीएडियों कर दिया जाता है तो यहां पे पास आपके पास आपके पास 55% माक्स होने चाहिए हो जाएंगे duration के अगर हम बात करें तो आप यहां पे अपनी जो PhD है वो minimum 5 सालों में maximum 8 सालों में आप अपनी PhD कम्टीट कर सकते हैं तो यह आपकी duration और eligibility हो जाती है तो यहां पर जो part-time करेंगे उनके पास यहां पर इंटर्व्य वाइस वाइबा का दिया गया है तो 70 और 30 का वेटेश यहां पर आपको देखने को मिलेगा अगर आप जितना अच्छा performance आप इंटर्ण्स एक्जाम में करेंगे उतने ज्यादा chances आपके सेलेक्ट होने के इसके साथ यहां पर दोस्तों जो 115 पे यहां पर फिलेक्ट कालिफाइं है उनको यहां पर इंटर्वीस मीलेगा लेकिन इंटर्ण्स एक्जाम सभी कंडिड़ को देना पड़ेगा यहां पर बताया गा कि को मतलब आप सकता है, इंटर्ण्स एक्जाम बेंगे तो आप एहां पर जर्फ एन नेट ये यूपी सिर्ट क्वालिफाई हैं तो आपको इंटर्वे में कुछ परसंटेज का वेटेज मिल जाए यह नहीं कुछ नंबर आपको एक्ष्टा दे दी जाएंगे अगर इस एक्जाम को क्वालिफाई करने के लिए जो यहां पर रेट क और आपका यहां पर फाइनल रिजर्ट घोसित कर दिया जाएगा तो यह दोस्तों आपके यहां पर जो पूल टाइम पेडी करेंगे उनकी यहां पर जो अब बात करें पार टाइम पेडी के सेलेक्शन प्रसेजर के बारे में तो यहां पर भी आपको 70 और 30 का वेटेज दे देखने रहेंगे 30 पर यहां पर आपका जो वर्क एक्सपीरेंस एकडमिक इंडेक्स है और जो भी आप यहां पर इंटर्वी और वाइस वाइबर में प्रफॉर्म्स करेंगे उसके आधार पर आपका सेलेक्शन होने वाला है यह आपके हो जाता है पार टाइम जो कंडिड में होने पर एक तो प्रेड परफो के थो सब्सक्राब कराербात है उसके लमदेक्ट के रहेंगे उनको रहेंगे और ऐसकन को टाइम मिलेगा प्रते बात करें तो आपको मिनट्स को मिलेंगे और 75 मिनट्स यहां पर भी आपको मिल जाएंगे टोटल यहां पर आपको दो गंटे 30 मिनट का टाइम मिल जाएगा यहिए यहान पे यहान पर फूल टाम जो पेरों प्रमक्राइब मेंस कर सकती हैं यह आपकी इन ऊपिए कर सकती हम है यह इन चेह कर सकती हैं जीसे हैं, human development उसमें आपके यहां पर एक seat है, जनल जी मैं इन मास काम्स को मुपकेशन के यहां पर एक seat है, commerce के यहां पर आपकी पांच seat है, business administration में आपके यहां पर एक seat है, education में आपके यहां पर दो seats है, तो यह total आपके यहां पर no subjection, जो कि full time PhD के लिए आप इसमें पत्र मांगें इन नो subjection में, इसको अगर हम बात करना, आपके यहां पर पार टाइम PhD की seats के बारे में, तो यहां पर mention की हैं, जिसमें अर्भी के आपकी एक है, उर्दू की दो हैं, English and modern European and Asian language में आपकी एक seat है, आपके साथ मार्क्स हो जाएंगे, यहां पर टोटल आपके जो मार्क्स बनेंगे, दोसो नमबर बनेंगे, दोसो नमबर से यहां पर आपकी मेरे ट्रिस्ट तायर की जाएगी, तो आप इसे भी यहां से चेक कर पाएंगे, जर्णल इंफरमेशन दीग है, तो आप इसे रिट करना चाहें, यहां पर आपके अप्लिकेशन फीज मेंशन की गई, जो कि यहां पर दो हजार रुपे अनुजरब कर्टेगरी, ओबी सी कंडिडेट्स को पे करनी पड़ेगी, बाग यहां पर पंदरास रुपे जो स्टिडूल का, स्टिडूल ट्राइब के कंडिडेट्स हैं, यह फिजिकल चैलेंज कंडिडेट्स हैं, उनको यहां पर पंदरास रुपे प्लिकेशन फीज पे करनी, जो कि नॉन रखी गई है, और यहां पर आपके दो पेपर की बीच जो टाइमिंग, यहां पर अध्मिट कर आपका जो इंटरेंस टेस का है, विशू कर दिया जागा 30 जनली 2023 को, डेट आप इंटरेंस टेस्ट यह आपका पांच फरूइड 2023 को कंड़र करा जाएगा, तो इंटरेंस एक्जां जो 5 फरूइड 2023 को संड़े का दिन रहेगा, अगर हम बात कें इंटर से ऑ doux की सेंटर कें इंशिटी का कंपस वहीं पर इंख्याम कराइक स्थ्थ्जांक कर आगा तो यह इफिल उटिए नटेशिट्स साइट पर चलेंगे तो आपको यहां पे नीचे विंसन किया गए यह दोस्तों आपका नोटिफिकेशन है फुल टाइम और पार टाइम गाइड लाइन्स इस पर आपको लोगिंग कर पाएंगे और यहां से अपना अप्लीकेशन फार्म बढ़ सकते हैं तो आपको रजिश्टर नाओ पर किलिक करना है और अप्लीकेशन फार्म उपन हो जाएगा और यहां से आप अप्लाई कर सकते हैं इसके लोग किसी प्रकार की कोईरी तो हेल्प डेक्स दी गई इस पर आप कुश्चन पूल सकते हैं या फिर अपना कुश्चन आप हमें कमेंट बॉक्स में पूंच पर तो दोस्तों आपका नोटिफिकेशन था जो एक श्टेयर्ट गवर्मेंट इनुश्टी के दरफ लाइक आप दोस्तों जरूर पेस किजिए जिससे की वीडियो की लेटिस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले मिलेंगे ऐसे करने पेड़ी के जानकारी के साथ अपनी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहिन सौस्त रहें मस रहें